हेलो अबरिवन स्वागत आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल सक्सेस जोन में दोस्तों आज की इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ नवीडियोब हएं कि अब्व है कि आप एक यूट्यैनल को सबस्क्राइब करें हमारे यहां पर बात करने वाले हैँ आपके Part B Railway ALP Technician CBT2 के Part B में normalized होगा या नहीं होगा देखिए लोग मन में create कैसे हुआ यह confusion कि आपको पता होगा कि RRB मालदा के तरब से Twitter handle के तरब से tweet करके बताया गया था कि आपका Part B में normalized नहीं होगा ठीक है और फिर कभी कोई-कोई न्यूस पेपर में भी जो आपका आया था न्यूस में भी आया था कि Part B आपका normalized नहीं होगा लेकिन हम लोग यहां पर बात करते कि जो भी social media platform पे आपको देखने को मिलता है कोई जरूरी नहीं वह 100% जो है सही हो ठेक है यहां पर कोई जरूरी नहीं वह 100% सही में पास यह गलत भी हो सकता है तो इसके लिए सबसे बहतर जो हमारा एक्-जामपल होगा वह की serieson notification में क्या बताया गया है Part B के बारे में तो यहां पर हम्रोग ऊक्रशन के बारे मंकर आगर हम लोग लोग जब six number में जाएंगे यहां पर देखें जब हम लोग six number में जाएंगे तो क्या लिखा हुआ है कि mark will be normalized in all the stage of exam ठेक है मतलब stage कहने का मतलब है पहला तो आपका cbt पहला तो आपका हो जागा cbt1 ठेक है cbt1 और उसके बाद हो जाएगा cbt2 अब cbt2 में आपका दो पार्ट थे पार्ट A और पार्ट B तो यहां पर कुछ ऐसा नहीं लिखा गया कि पार्ट B में आपका normalized नहीं होगा यहां पर क्या लिखा गया है कि mark will be normalized all the stage of exam ठेक है पार्ट A और पार्ट B यहां पर दोनों में normalized होना है और रेलेवे का नियम है कि अगर आपका multiple shift में एक्जाम हुआ है तो आपका वह normalized करेगा राइट क्योंकि अगर multiple shift में एक्जाम होता है तो कोशन को label को maintain करना possible नहीं होता है suppose करी कि कोई दो student है ठेक है यहां पर कोई example ले लिए एक student यह है और एक student यह है ठेक है अब यहां पर क्या हुआ है कि इसके shift में थोड़ा सा easy question थे तो वह थोड़ा सा attempt करके जो है 28 marks लेके आ गया राइट और इसके shift में थोड़े से question जो tough थे तो यहां पर यहां पर क्या है वह पांच मार्स से चार marks से पीछे रहा गया तो क्या यहां पर यहां पर यह fail हो जाएगा नहीं अगर multiple shift में एक्जाम होए तो नॉर्मलाइस्ट करना ज़रूरी हो जाता है क्योंकि फिर यहां पर student के साथ यहां पर वहदभा हो जाएगा यह student के साथ जो easy question आए तो यह 28 marks पार कर गया और इसक कि जब भी multiple shift में एक्जाम अगर होता है तो वह रेलवे के द्वारा नॉर्मलाइस्ट किया जाता है तो यहां पर आपका simple सा फंडा है simple सी बात है कि आपका part B में भी नॉर्मलाइस होगा 100% आपका part B में नॉर्मलाइस होगा अब यहां पर जो है social media platform पर आप ज्यादा ध्य जान दीजेगा तो जाहिश से बात है कि रेलवे के द्वारा द्वारा जो notification में बताया गया उसे आप ज्यादा जो है consider करेंगे तो यहां पर रेलवे के द्वारा जब साप साप कह दिया गया है कि marks will be normalized all the stage of exam सभी stage के exam में होगा यहां पर किसी यहां पर पूरे notification में अगर आ अगर आप यहां नहीं लिखा गया है कि पारट बे में आपका नॉर्मलाइज नहीं होगा और ऐसा अगर रहता तो रेलवे पहली ही बता देता है इसके बारे में यहां पर डारेक्ट यह नहीं लिखता कि यहां पर जो आपका सभी stage में जो नॉर्मलाइज किया जाएगा य तो अगर आप यह सोच रहे कि क्योंकि बहुत सारे यूट्यूइबर है जो यह विडियो बना रहे कि आपका पार्ट बे में नॉर्मलाइज नहीं होगा तो अगर ऐसा विडियो बना रहे तो आप डारेक्ट उन से पीछे कि कहां पर लिखा गया है रेलवे के दौरा राइ तो वहां पर आपको समझ में भी आ जाए कि पार्ट बी में आपका नॉर्मलाइज हुआ या नहीं यहां लेकिन मेरे तरफ से अगर मान के चलो तो हंड्रेट परसेंट आपका पार्ट बी में नॉर्मलाइज होगा राइट अभी कुछ कंफूजन हो तो आप कमेंट बॉक् तिल देन गुडबाई